नमस्कार किसान साथियों इंडियन टेक्निकल फार्मिंग चैनल में आज आपका स्वागत है जहां पर बात होती है केवल और केवल किसानगी मेरा नाम दल्बीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है और मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है और आज मैं आपके लिए खेती से जुड़े एक नई वीडियो लेकर आया हूँ इस वीडियो में आज मैं आपको बताता हूँ कि फसल चक्कर क्या है और इस फसल चकर की क्या विश हिस्ता है और फसल चकर के क्या लाब है किस तरह फसल चकर अपनाने से फसल में वर्ति होती है इस वीडियो को अंत तक जुरूर देखे ताकि आपको खिती से जुड़ी से द 2024 को चैनल पर नए हो तो डियो को जाधा से ज़्यादा लाइक शब्सकेब अब कमेंट जुरूर करना और Candice पर्मिंग को शब्सक्राइब करेंि devastating को कि hai そ दो की नोटिशिशन आपको मिलती रहे चलो चलिए आकर सककर का मैं Bir बाद फसल चक्र को सफसे चकरीया कि रोब रोटेशन यहां की जना जाता है किसी निस्चित भूमी में निस्चित समयोरे वाले पसलों को लगातार अदल बदल कर बोना इह फसल चक्र का लगता है फसल चक्र का मुख्य उद्य से किसी भी तरह के बूद्य के लिए भूमियों हैं मुझूद फसक्तों के शुदू फ्योग से भूमिय की बोतिक और जेविक सित्ति में संतुलल मनाये रखना है लगातार फसल चक्र अपनाने से किसान भाई को फसल में आने वाली की तरह की प्र लगातार उगाने से किसान भायों को फसल की कम उपज मिलती है और एक ही फसल को खेत में लगातार उगाने से मिट्टी में भी जनीत और मर्दा जनीत रोग भी बढ़ जाते हैं जिसके गाण भूमिय में विशेले गुन आ जाते हैं भूमिय के अंदर विशेले गुन कि नश्ट हो जाते हैं और भूमी दीरे दीरे बंज और रूप दाण करने लगती हैं फसल चक्र के फाइदे किसी भी खेत में फसल चक्र अपनाने से भूमी और फसल में कई तरह के फाइदे देखने को मिलती है फसल चक्र के अपनाने से भूमी में अमल यह उसारी अगुन प फसल्चक्र अपनाने से पैदावार अधिक मातरा में प्राबत होति है जिन डिन गुनुता भी अच्छी पाई जती है भूमी में फसल्चक्र अपनाने से व Chrban Parate 4 पूरुक कम आउतरा में इस्तेमाल किया जाते हैं जिससे मिट्टी पर दुस्ट कोने से बस्ती है फसल चक्र अपनाने से फसलों में रोग भी काफी कम ही देखने को मिलते हैं जिसके वज़ए से किसान भाईयों के दोबार रसानिक दौाओं उपर क्या जाना वाला खर्च भी कम हो जाता है फसल चक्र के दोरान फली वाली फसलों के बोने पर खेत में नाइटोजन की पुर्ती रहती है फसल चक्र अपनाने से खेत में खर्पतवार में कमी देखने को मिलती है क्योंकि फसल चक्र के दोरान अधिक गुड़ाई वाली फसलों के बोने पर खेत में और नैंसी हिए आख अधिक पॉस्र detect तो Up उन पॉसल तक तो घड़न करने वा ली फ़सलों की खेती पार सभ साद खेत को ने खाली चोड़ देना चीए किसी भी विश्य से रोख के लगने पर उस फसल को लगाता खेट में नहीं हुगाना चाहिए जिन फसलों के जड़े अधिक राय में जटती है उन्हें होगाना चाहिए अनाज फसलों को उगाने के बाद 2-3 साल में एक बार धलनी फसलों को जुरूर उगाना चीए अधिक गुडाई वाली फसलों के बाद कम गुडाई की जूरत वाली फसलों को उगाना चीए अधिक शिचाई वाली दान जाएशी फसलों के बाद कम शिचाईगी जोत वाली फसलों को गाना चाहिए अधिक उरुक लेने वाली फसलों के बाद जिन फसलों के लिए उरुक क्यों काफी कम आव सकता अपति मनूने अगाना चाहिए पकार पती पर दान परती फाल्म ठालाच। दान चना बाजरा चना भाज्जना आधियों धान चना कपास मत्र गहूँ जवार चन्ना बाजरा चन्ना जवार चन्ना कपास मत्र गहूँ दान मत्र धान मुठ्र गन्ना मुक्टी एरर, गन्ना मसूर, मिथ्था, मटर मिथ्था, अनाज अधारित मक्का गेहूं, दान गेहूं, गन्ना गेहूं, चन्ना गेहूं, दान गन्ना, पेड़ी मक्का, जो गुवार गेहूं, बाजरा गेहूं, दान बर्सिन मक्का, उर्द गेहूं, प्रिंडा अलू, मूली सब्जम, बिंडी गाजर, बिंडी माटर पाला, टमाटर फुलगो भी मूली, दान अलू, टमाटर बंगो भी मूली, गंडम लोकी, दान लसुन, मिर्स, दान अलू, लोकी यह फस्द सक्कर की कुछ विशेस ताइं थी, अगर आप कोई यह वीडियो पसंद आई, इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा लाइक से एक माट, अंडियन टेक्निक की पालियों को सब्सक्राइब प्रेक भी माट,